जय हिंद साथियों, मेरा नाम है Akash maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channal All QP Study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम लोग देखने वाले हैं CRPF Head Constable Ministerial के कट ऑफ के बारे में। जी हाँ दोस्तों, इसकी क्या कट ऑफ जाएगी आप लोगों को उसके बारे में बात करने वाला हूँ। अभी आप लोगों का एग्जाम चल रहा है और दो शिफ्टों का एग्जाम, सॉरी दो दिन का एग्जाम खत्म हो चुका है, जो कि छः शिफ्ट टोटल हो जाते हैं। आप लोगों को छः शिफ्ट का एग्जाम कंप्लीट हो चुका है और मैं आप लोगों के लिए कट ऑफ की वीडियो बना रहा हूँ। क्या कट ऑफ जाएगी आप लोगों की, बच्चों को बहुत ज़्यादा कहना है कि सर मेरे इतने नंबर आ रहे हैं, क्या मैं टाइपिंग की तैयारी करूं या फिर नहीं करूं है। तो इस वीडियो में सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि आप लोगों को टाइपिंग की तैयारी करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए। फाइनल सिलेक्शन में आप लोगों का कट ऑफ कितना जा सकता है, तो पूरा एक्सपेक्टेड आप लोगों को डाटा बताने वाला हूं। साथ साथ टाइपिंग की तैयारी करने के लिए बिल्कुल एग्जैक्ट डाटा बताऊंगा, ठीक है। टाइपिंग की तैयारी के लिए आप लोगों को बिल्कुल एग्जैक्ट डाटा बताऊंगा, फाइनल सिलेक्शन के लिए आप लोगों को एक्सपेक्टेड डाटा बताऊंगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे, सारी जानकारी आप लोगों को यहाँ पर मिल जाएगी है। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। जी हाँ दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि आप लोगों को CRPF Head Constable Ministerial से संबंधित जो भी छोटी बड़ी अपडेट रहे सभी अपडेट आप लोगों को हमेशा मिलती रहे, ठीक है। तो बिना देर की हम लोग नीचे स्क्रॉल करके चलते हैं और देखते हैं क्या कुछ अपडेट है। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे पिछले वर्ष का कटऑफ, ठीक है। यहाँ पर पिछले वर्ष में जनरल का आप लोगों का 160 से 163 नंबर था, ओबीसी का एक सौ तिरपन से 155 था, एससी का 130 से 137 था और वहीं एसटी का जो है 100 से 110 नंबर यहाँ पर कट ऑफ गया हुआ था। प्रीवियस ईयर्स में, प्रीवियस ईयर्स में क्या था कि आप लोगों का 160 नंबर, जी हाँ दोस्तों 160 नंबर का आप लोगों का एग्जाम कंडक्ट कराया गया था, ठीक है। इसके अलावा आप लोगों का 40 नंबर अदर से दिए गए थे, ठीक है। अदर से आप लोगों को 140 नंबर मिला था, टोटल आप लोगों का 200 नंबर था, ठीक है। 200 नंबर में से आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कितने नंबर पर आप लोगों का सिलेक्शन यहाँ पर लिया गया, ठीक है। ये हो गई आप लोगों को प्रीवियस ईयर्स की बात, ठीक है। इस वर्ष के आप लोगों का जो है 100 क्वेश्चन है आप लोगों के और 100 नंबर के हैं, ठीक है। और साथ साथ आप लोगों का 0.25, ठीक है, 0.25 का निगेटिव मार्किंग है। तो बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर मेरा इक्यासी सही है, मेरा मैंने बयासी क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है, तो कोई कह रहा है कि सर मैंने पचासी क्वेश्चन अटेम्प्ट किया है। तो ओवरऑल क्या आप लोगों को कट ऑफ रहेगी उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं टाइपिंग के लिए कितने नंबर आप लोगों को चाहिए। तो यहाँ पर मेड ऑफ सिलेक्शन में देखेंगे आप लोगों को, तो यहाँ पर आप लोगों को बताया गया the recruitment process will be consist of CBT, ठीक है, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो आप लोगों का एग्जाम चल रहा है इससे होगा। स्किल टेस्ट होगा, स्किल टेस्ट में आप लोगों का टाइपिंग कराया जाएगा। पीएसटी, पीएसटी में आप लोगों का हाइट वेट चेस्ट मापा जाएगा। डीवी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा एंड मेडिकल एग्जामिनेशन आप लोगों का किया जाएगा, जिनमें आप लोगों को डीएमई आरएमई होने वाला, ठीक है। ये पूरे आप लोगों के सिलेक्शन की बात हो गई, किस आधार पर आप लोगों का सिलेक्शन किया जाएगा। अब पहले आप लोगों का रिटन एग्जाम चल रहा है, उसके बाद आप लोगों का टाइपिंग होगा। तो टाइपिंग के लिए किन किन बच्चों को बुलाया जाएगा, कितना नंबर आप लोगों को चाहिए, तो यहाँ पर आप लोग देखेंगे minimum qualifying mark of computer based test as follow, ठीक है। तो यहाँ पर दिया गया जनरल का कटऑफ जो रहेगा वो चालीस नंबर, चालीस परसेंट रहेगा, यानी कि आप लोग चालीस नंबर ला दे रहे हैं।
ठीक है। जनरल वाले 40 नंबर इनको चाहिए टाइपिंग की तैयारी करने के लिए, ठीक है। यदि आप लोगों को 40 नंबर आ रहे हैं तो आप लोग टाइपिंग की तैयारी कर सकते हैं। वहीं E W S, O B C, S C, S T यदि इनके 35 नंबर आ रहे हैं, ठीक है, आप लोगों को 35 नंबर आ रहे हैं 100 में से, तो आप लोग भी टाइपिंग की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखेंगे marks record by candidate in computer based test will be यहाँ पर दिया गया है, ठीक है। ये आप लोगों को सीबीटी के एग्जाम जो होंगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर रहने वाले हैं। Normalised and such normalised score will be used जो है आप लोगों को दिया गया final merit cut off mark, ठीक है। ये नंबर आप लोगों को फाइनल मेरिट कट ऑफ के लिए नहीं है, आप लोगों को जो है यूज किए जाएंगे इस नंबर का, बट ये है फाइनल मेरिट अदर तरीके से बनेगी, ठीक है। जो आप लोगों का फाइनल मेरिट बनेगी वो आप लोगों की इसी एग्जाम के अकॉर्डिंग बनेगी, बट वो मेरिट अलग रहेगी, वहाँ पर हाई मेरिट रहेगा। इतने नंबर से आप लोगों का काम नहीं चलने वाला, ठीक है। यदि आप लोग सोच रहे हैं कि 40 नंबर हमारा आ गया जनरल में तो हमारा फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, फाइनल सिलेक्शन नहीं होगा, लेकिन आप लोगों को 40 नंबर आ रहे हैं तो आप लोग जो है टाइपिंग के लिए बुलाए जाएंगे, ठीक है। जनरल वालों चालीस नंबर ला दीजिए और ओबीसी, एसटी, एससी और ईडब्ल्यूएस वाले को जो है पैंतीस परसेंट यानी कि पैंतीस नंबर ला दे रहा है तो उनको टाइपिंग के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। लेकिन फाइनल सिलेक्शन इतने नंबर से नहीं होने वाला है। कितने नंबर से फाइनल सिलेक्शन होगा आगे हम लोग उस पर भी बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके हम कुछ और भी डिटेल्स देख लेते हैं। जो स्किल टेस्ट होगा, ठीक है, वो केवल क्वालिफाइंग नेचर होगा, ठीक है, यानी कि उसमें जो है आप लोगों को कोई भी नंबर नहीं मिलेगा है, केवल आप लोग उसको क्वालिफाई डिस्क्वालीफाई वहां पर होंगे। तो स्किल टेस्ट जो होता है काफ़ी हार्ड रहेगा इस बार आप लोगों का, ठीक है। नेक्स्ट है आप लोगों का कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट जो है पार्ट वन, यहाँ पर अलाउड अपेयर स्किल टेस्ट, ठीक है। जो लोगों का जो है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट क्वालिफाइड रहेंगे वही लोग जो है इसमें भाग ले सकते हैं। तो क्वालिफिकेशन कितना चाहिए आप लोगों को क्वालिफाई करने के लिए, कितना नंबर चाहिए, मैंने आप लोगों को बता ही दिया हुआ, ठीक है। PST are mandatory qualify nature, PST जो होगा वो भी आप लोगों का क्वालिफाइंग नेचर रहेगा, उसमें भी आप लोगों को कोई भी नंबर नहीं मिलेंगे, ठीक है। Only who candidate only those candidate who qualified in skill test and allowed to PST and document verification, जो लोग जो है रिटन एग्जाम और टाइपिंग टेस्ट में, ठीक है, जो कि आप लोग कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट हुआ तो उसमें और स्किल टेस्ट में क्वालिफाई होगा, उनको जो है फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा, जिनमें आप लोगों का हाइट वेट चेस्ट मापा जाएगा, उसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा, उन्हीं लोगों को बुलाया जाएगा, ठीक है। इसके अलावा जो लोग सीबीटी क्वालिफाई रहेंगे, पीटी पीएसटी क्वालिफाई रहेंगे और साथ साथ आप लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्वालिफाई रहेंगे, उन लोगों को मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा। और वहां पर आप लोगों को एक चीज़ और यहाँ पर मेंशन किया गया, नीचे स्क्रॉल करके मैं दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पर final selection, final selection will be made of made on the basis of जो है performance of candidate in computer based test, ठीक है। फाइनल यहाँ पर बताया गया फाइनल सिलेक्शन जो है आप लोगों को कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पर किया जाएगा, यानी कि जितना नंबर आप लोग लाए रहेंगे उसी के अकॉर्डिंग आप लोगों का फाइनल सिलेक्शन किया जाएगा। तो यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करके जो है।
जो आप लोगों का सिलेक्शन किस आधार पर यहाँ पर होगा, तो फाइनल सिलेक्शन आप लोगों को देखिए कितने नंबर पर होने वाला है, ठीक है। फाइनल सिलेक्शन आप लोगों का जनरल वालों का पैंसठ से सत्तर नंबर आ रहा है, तो आप लोगों का फाइनल सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। इसके अलावा ई डब्ल्यू एस का लगभग पैंसठ नंबर रहना चाहिए, ओबीसी का बासठ से पैंसठ, ये आप लोगों का ई डब्ल्यू एस के बराबर रहेगा, लगभग बासठ से पैंसठ नंबर ला दे रहा हूँ ओबीसी वाले, तो इनका भी सिलेक्शन हो। एस सी का यहाँ पर पचपन से साठ दिया गया है और एस टी का जो है पचास नंबर इनका है, तो इनका भी सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। ये एक एक्सपेक्टेड मार्क मार्क है, ठीक है। आप लोगों का ये नंबर आप लोगों का एक दो नंबर आगे पीछे हो सकता है, बट डाटा लगभग लगभग यही रहेगा, ठीक है। इतना नंबर आप लोगों को रहने चाहिए सिलेक्शन के लिए फाइनल। लेकिन टाइपिंग के लिए मैंने आप लोगों को बता दिया है, जनरल के लिए चालीस नंबर, बाकी सभी लोगों को पैंतीस नंबर। फाइनल सिलेक्शन के लिए आप लोगों को यहाँ पर देख सकते हैं, जो आप फाइनल सिलेक्शन है उसके लिए आप लोगों को यहाँ पर डाटा दिया गया है। तो फ्रेंड्स, मैंने आप लोगों को ओवरऑल आप लोगों को सारी जानकारी दे दिया हुआ है। जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना तथा इसी प्रकार से नॉलेजेबल वीडियो पाना चाहते हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना, ताकि आने वाली सभी छोटी बड़ी अपडेट आप लोगों को हमेशा मिलती रहे। बाकी मैं मिलता हूँ फिर से नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।